हलो फ्रेंट्स जब ओनियन का इस्तमाल हम अपने किचन में करते हैं तो इसका जो नीचे वाला पोर्षन है हम उसको कट करकर वेस्ट समझ कर हम फेक देते हैं हमें ऐसा नहीं करना है जो नीचे वाला पोर्षन है हम इसको फिर से ग्रो कर सकते हैं Green onion के रूप में इसको फिर से इस्तिमाल कर सकते हैं इस विडियो के अमद्ध तक आप समझ जाएंगे कि हमें इसको कैसे यूज करना है इसको पानी में भी गुरह कर सकते हैं हमें करना क्या है, जो नीचे वाला पॉर्सन है उसको थोड़ा उपर से कट करना है यह देखिए ऐसे अब यह जो नीचे वाला पॉर्षन है यहां से देखिए इसकी रूप डवलप होंगी और जो उपर वाला पार्ट है जिसका बच गया है वह आप कीचन में इस्तमाल कीजिए चलिए इसको ग्रो करते हैं इसके लिए मैंने लिए तर्मोकल सीच यह वही है जिसमें हमने गार्लिक ग्रो किया था चलिए अब इसी में हम ओनियन ग्रो करेंगे अब देखिए पांच दिन के बाद इनकी ग्रोथ कितनी अच्छी ग्रोथ चल रही है इनकी चार पांच दिन के बाद इसके पाने को चेंज करते रहें आज पूरे दस दिन होचके है इसको अब यह लेखिए इसकी ग्रोथ बिल्कुल हेल्दी ग्रोथ चल रही है यह देखिए 14 डेज के बाद इसकी ग्रोथ देखिए आप अब इसको आप हर्वेस्ट कर सकते हैं या आप इसको सोईल में भी लगा सकते हैं चल यह एक बार इसकी रूट्स देखते हैं कैसी डवलप नहीं है यह देखिए कितनी हैल्दी ग्रोथ है रूट्स की आई होप यह वीडियो आपको इंफोर्मेटिव लगी होगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किजिए वीडियो को लाइक किजिए मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी ही इंफोर्मेटिव वीडियो के साथ थैंक्स फुर वाचिंग